वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते गुरु प्यारो जब जी सैब्दी सैंती में पौड़ी अंदर सिर्फ करम खंड दी ही विचारने बलके इस पौड़ी अंदर पंजवे खंड पाव सज खंड दी वी विचार है जसनों आज जसी गुरु सैब्दी किरपा जीविया जरूर जा सकता है पर जे पूरा पूरा इस अवस्ता बारे कहना हुए ता साड़े कई सारे शब्द छोटी पह चांदे हैं क्योंकि ए अवस्ता अकालपुर्क वांग बड़ी महान ते उच्ची है ता आओ जब जी सहब जी सच खंड दी पहली तो कबल चांदे हैं जे सवच गुरु पाश्या फरमादे हैं के साच खंड दी बनावट क्या हो जी है गुरु सेफ फरमादे हैं के साच खंड वसय निरंकार साच खंड पाव पंजबी अवस्ता जिसनों मंजल भी कह सकते हैं पाव मानदा तरम तो हुंदे होए साच तक बुझना मान दी, मंजल है, मान दा ये सफर लंबा है पर ये आउंदे, आउंदे ये अपने पिछले सारे परदे लाउंदा है हर विकार, हर उविचार जो साचतों तोड़दा सी ओ बोट पिछे चाड़दा है ते जित्धे होन मान पोँचदा है उ है सच दा हिस्सा होन वाली अवस्ता गुरू सहबे सुनो सच खंड दा नाम दिन देहन इस दी बनावट कह हो जी है गुरू पेरो जमे सर्म खंड दी बनावट रूप सी जिते मानदा रूप त्यार होंदा है ते कर्म खंड दी बनावट जोर सी जिते आके मन जोर वाला हो जन्द है जिते होन कोई पाप विकार उस ते नेड़े नी टुकदा इंजी सच खंड दी बनावट की है उह निरंग कार पाव एते आके मन उस दाही रूप हो जान्दा है कैन तो पाव के जिस बारे होन तक सुनिया उसनों मन महसूस कार पांदा है सुन पांदा है उसनाल एक हो पांदा है गुरु प्यारियो कैन नों इस सफर छूटा लगदा होईगा पर इसनों बहुत समा लगदा है होली होली मन सुदरदा है पौडी तर पौडी चलता है अते अंत इस अवस्ता तक पुझता है जो के सच खंड है जिस परी कुरुस है इस तोक अंदर फरमांदिहन के सच खंड विच पाव अकालपुर्क नल एक रूप होन वाली अवस्ता विच मान दे अंदर ओ अकालपुर् अपने अंदर जो है वी ओ आप ही है हर पासी जो है वो सिर्फ ते सिर्फ अकाल पुर्क परमात्मा आप है इस तो बाद गुरु सेब अगली तोक अंदर फर्मा देहन के कार कार वेख है नदर निहाल होन मान जिस अवस्ता विच पुझा है एति होन दुझा कुछ होरता है ही नहीं जो है अकाल पुर्क है गुरु सेब परमान देहन के कार कार वेख है जमें अकाल पुर्क जगतनौ राचरच के वेखता है संबाल दा है मेर दिन अजरनल संबाल दा है निहाल कर दा है इनज दी ही मान दी अवस्ता हो जान्दी है हुण मन जो करदा है जो बोलदा है जो कार्ज करदा है वो एक नमे जगत वरगा हुनदा है पाव नरोवा ताजा जिस पिछे निरंकार आप हुनदा है मन अंदर हुण जो विचार पैदा हुनदे हन इन नमे जगत ती तरह हुनदे हन जिसनो रचन वाला पाव दीन वाला भी अकाल पुरुक आप है अधे आप ही उसते चलन दी सोजी बख्षता है जो जो कारज उक करवांदा है उसनों उदेखदा भी आप है संबालदा भी आप है नदर भी अपनी रगता है अते मान दी हालत एस सब करके क्या हो जई होंदी है आनंद वाली खुशी वाली जे में असी कुछ नमा त्यार करिए जहां कुछ नमा करिदी ता सनु किन्ने खुशी होंदी है कि मैं कुछ अपना बनाया है इन जो मान जद नमे विचार सुचजे विचार सजरे विचार प्राप्त करता है उना दे चलता है कर्म करता है ता निहाल हो जाता है तक गुरु सेब इस पंक्ति अंदर किरपा करते हैं के ओ निरंग कार इस रिष्टी उनों पैदा करकर के वेखता है अते अपने इस रिष्टी नों सबनों किरतार्त भी करता है इन जही इस अवस्ता अंदर पुझे मन्दी नवे विचार पैदा करकर के पाव उचार के उस द प्रफुश्य रभ्धी यहाँ कान निर्ण कार देन ताहीं इना भोलना थे मालक दी नदर होंति है जिस अंदर जान होंति है जिसनों जदौं भी पढ़या जाए नवे लगते है जिसनों पढ़की मन् आपता निहाल हुंदा ही है जो भी ऐसी रभी बानी नड जुड़ता है ओवी निहाल हो जानता है, देस्तो अगली तोकर निर्गूर से फर्मान दे हन के, तिथे खांड मंडल वर्पंड, तिथे पाव सच खांड अंदर, मन इस अकाल पुर्कनाल एक रूप होन वाली अवस्ता अंदर की कोज देखता है, मनंडल, तेवर पंड, पाव ब्रेमंड, एक खांड मंडल की हन, एक ताँ खांड है जवे तरती दे कई खांड हन, यस तो इलावा जवे सूरजी परवार अंदर कई सारे खंड है उसनवी खंड का जानता है फिर इस तो इलावा अध्यात्मिक तादी काल करीए था इस अंदर भी के इसारे खंड हैं ईससी हैं जो थानु साज खंड तक ले के आंती हैं इस तो बाद है बंडल जेमें हिंदी जे कह थे हम हैं मंडल पाव सूर्झी परवार जे संदर ह तरती आधे ग्रय होंदी हन। इस तों बाद है ब्रहमंड। सारे खंड, मंडल अते तारियान उन मिलकी जो समू त्यार होंदा है वो है ब्रहमंड। अते ब्रहमंड भी कोई एक नई करोडा ब्रहमंड हन। जिते कई सूरज, चन, तारे, तरतियां आध हन ता इस अवस्था अंदर जित्ते मन ये देखता है कि निरंग कार्दी इस स्रिष्टी अंदर बेयंत खंड मंडल ते ब्रहमंड हन इन जही गुरूप यहरो मान कोल भी बेयंत विचार हुंदी हन कुछ छोटे छोटे विचार खंड रूप जो रोज मरादी जीवन अंदर कम हुंदी हन इस तो मंडल पाव ओ विचार जो खंड तो उपर हन जिना अंदर रभी विचार है ये विचार एहो जी हन जिसनों वाख वाख करके भी देख्या जाए ता कई सारी अर्थ निकलाउंदी हन अते जी कठा समझे जाए ता फिर गाल ही कुछ होर हुंदी है पर इसनों समझन लई उच जी अवस्तादी लोड है पाव मन शांत होवे मन विकारा तो रहत होवे फिर ही इना मंडल रूपी विचारा अंदर मन लुब की लापंदा है अते वरवंड है छोटे वड़े विचारां दा समू जमें गुरू से हमने बाणी नों इकठा कीता ये है साड़ली ब्रहमंड ए ए मंडल हन अधी ऐसे विचार जो सड़्ी रोज दी जिंद्गी के कम होंदी हन हो खंढ हन गर वकवा करना दी ख्यालादे विचारां दी खंढे उने अंदर वी प्रमात्मा आप हुनदा है जिना अंदर वी सच हुनदा है ता मन इस अवस्ता अंदर जिते मालक दी बनाई क पाव जी को कुई मनों के इना खंड मंडल ते वर पंड दा कथन करे ता उना दा अन्त और नहीं पा सकता पाव उना दी ओरक नहीं पैसकती गुरू प्यारियो जो पिछली तुक अंदर विचार होई इसनो पूरा-पूरा कैपाना बहुत ओकासी अते ओका है क्योंकि असी पामे किन्नेवी शब्द जोर्ड के इस अवस्था बारे इना खंडा बारे इना विचारां बारे विचार करिए साड़ी हर विचार इस अवस्ता गे बोणी रह जांदी है जमें असी गुरु महराज बारे गल करिये उता सारे ही सच खंट तक पहुंची होई हैं अकाल पुर्क नल एक में कहान गुरु प्यरु गुरु सहब जो कहन दे हन उचार दे हन उना विचारानों असी समझ के वी पूरा-पूरा समझ नहीं सकते क्यों? क्योंके गुरु सहब जिस अवस्ता अंदर जाके विचार दे रहे हन वो बहुत उच्छी अवस्ता है अते असी जो विचार कर दे हैं वो अपने अवस्ता उनसार कर दे हैं पर एप बानी दा गुन देखो खंड अंदर उन्ना ही रस हुंदा है अनंद हुंदा है सच हुंदा है विचार हुंदी है पर जे मन उच्छी आत्मिक अवस्ता तक पहुंच के विचार करे ता गुरु सहब दी बानी दा होर भी अनंद भज्जन दे मन आत्मिक मंडल दे सिखरा दे पहुंच जानता था गुरु प्यारो इस तुक रही गुरु सहीव फर्मान दे हान के जे कोई मनोख इस खंड मंडल वर पंड दा कतन करन लगे ता उना दे उड़क नहीं पैसक दे अंत नहीं पासक दे इस तो बाद गुरु सहीव अगली तोक बनते आकार दिस्थी हन गुरु प्यारो लोदा पाव लोक भी हुंता है प्रकाश भी पवडवी ता इस तुक अंदर जित्थे मन निरंकार दी बनाई श्रिष्टी नो देखता है जित्थे बेंत लोक हन जिनादे वक्खो वक आकार हन ओते ही ओ मान दे जक्त अंदर भी ब होवे सोजी किसी होडी होवे ता असी ओ ही देख़ पांदे हां जो दूझा दिखावनास चंद है 6mm साड़ा देखना अजए साड़ा ने साड़ा सुनना भी साड़ा ने बलुक जो साड़े अंदर निवास करदा है जसे इशारेती सारा जगत चलदा है जद मन उस दी सुनदा है उस एक दी मनदा है जद ओ रब्भी तर्म अनुसार चलदा है उस दे होकम नो समझ के कार विहार करदा है ता मन बेयंत लोकाणू अपने अंदर ही देख पान दा है पावमान अंदर जो निका तो निका लोग है जो निका तो निका क्याल है और अभी गुणदा आकार ले लेंदा है इस दा हरे एक बोल एन्ना मेंगा हो जानदा है जिमें पानी दी बूंद जिमें सूरज दी किर्ण जिवे चमक्दे तारी अते ब्रह्मंड सो गुरु सेब इस अवस्था अंदर पुजे मन बारे फर्मान देहन के इस अवस्था विच बे अंत पवणते आकार दिस्दी हन इस तो बात गुरु सेब फर्मान देहन के जिव जिव हुकम तिवै तिवकार जो मन सचदा हिस्सा हो जानदा है जो अकाल पुरक विच अपेद हो जानदा है उस दाहर ख्याल ब्रहमंड जिया है जो वो कीमती है पर ख्याल रहे के ख्याल जा विचार खोन इस्दा नहीं है जद पाव विचार साड़ा हो जावे फिर ये इस अवस्ता विचे रेन वाला ही नहीं रेगा क्योंकि इत्थे साच खंड विच मैं ता हुन्दी नहीं सिर्फ तो ही तो हुन्दा है सिर्फ ओ ही कुछ हुन्दा है जो उस दा हुक्म हुन्दा है जे अकालपुर्क ने तखते बाद दिता तावी मन उस्ती रजा विच है जे उ मुश्किलांच पादे वे सदा दुख तिकलीफां दी मार पवे तावी उस्ते हुक्म अंदर मन रेंदा है पाने अंदर रेंदा है जिस्ता पाना माननों बड़ा ही प्यारा लगदा है जे ते कई कुछ उपजदा है ते कई कुछ बिरस्ता भी है ता गुरु से बेस्तो करें फर्मादे हन के जे में जे में अकालपुर्क दा हुक्म हुंदा है तिमें तिमें ही उस्ते कार विहार चल दी हन ओहो जही ही किर्थ चल दी है उस दी होकम तो बार कुझ भी नहीं होंदा अते होकम तो बार मन जाना भी नहीं चाओंदा क्योंकि यह होकम है ही बड़ा प्यारा ता इस अवस्तांदर मन उसे तरह चल दा है जिवें जिवें हुक्म होंदा है पाव हुक्म नो पूरी तरानल समदिन वाला मन हो जानदा है इस तो बाद कुरु सा फरमा देहन के विख है विगस है कार वीचार सो साचकन दी अवस्ता अंदर पुजया मन जो अकाल पुर्क नो अपने अंग संग जानदा है महसूस करदा है जो उस ते हुक्म अंदर ही चलदा है उस ते एक कार विहार विख है निरंग कार उस ते कार जुनो विखता है अते विचार करके खुछ होंदा है गुरू प्यारों, इस दार्त यह नहीं लेना कि जो हुकम अंदर नहीं है, उस ते मालक निराज हो गया नहीं, मालक ने बड़ा ही प्यारा इस चक्त अंदर तर्म ला दिता, कानून ला दिता कि जो जय हो जया कर्म करदा है, ओहो जया फल नालो नाल मिली जा बढर दो हैं। नो साफ साफ देख सके और देख सके कि मालक दा क्या हुजया जगत है क्या हुजया एत्थी हुक्म है मैं कैंजी जीना है कि में जगत नो उस्ता रूप समझ के चलना है ता जो मन साथ जखंड अंदर पुजदा है जो हुक्म अनुसार कार विहार करदा है गुरु सैब इस तो खुछ हुंदा है अते विचार पाव जद गुणा दी विचार नाल जी हुंदा है जद गुणा नू अमली जमा दिन दा है ता मान दी खुछी दा कोई ठिकाना ने रहन दा क्योंकि उसनू ओ दोलत मिली जो किसे को नहीं रभी गुणा दी दोलत उसनू ओ जमीन मिली जो किसे को नई रभी रहमती जमीन उस दे ख्याला दा जक्त ता मन जदर अभी गुणानू ख्यालानू ना सिर्फ संबालदा बलकि उस दे कर्म करदा है विचार करदा है उसनों जियोंदा है ता मन आनंदनाल बाज जानता है मन विगसता है ता अंत विच्च सच खंड दी अंतली पोड़ी वच गुरु से फरमां देहन के नानक कतना करड़ा सार पाव ही नानक इस अवस्थानों कतना बड़ा ही योखा है इस दा कतन इंज है जमें लोहेनों दंदानल चबाना गुरु प्यारियों सच खंड पोड़ी दा एक एक शब्द बहुत लंबी विचार मंगता है पर उस्तों भी ज़्यादा ए पोड़ी मान दी ओ अवस्था मंग दी है जिस अवस्था अंदर ए पोड़ी लिखी गई है ता ए पोड़ी जोके निरंकारनल एक रूप होनवाली पोड़ी है इसनों कतन करना बहुत योख है इसलिए इसनी विचार नों जिनने वार भी दोहराया जाए जिनने वार भी इसनी विचार कीती जाए जिनना वाद तो वाद ग्यान लेके कतिया जाए हर कत्षन सजखंड अवस्ता के छोटा रैजानद है यह पदवी अवस्ता बहुत उच्ची है अते साड़े जो शब्ध हन वो बड़े छोटे हन यह संसारी हन साध्य शब्द उनने को ही शालमारन जोगी हन जिन्नी को अज़ेब मान दी अवस्ता है अते जे कोई इस अवस्ता ते पुझ भी जाये जे इस दी विचार कर भी जाये फैर भी औत चाँ के दोजे नो समझाँ नही पाएगा कि इस अवस्ता अंदर की की है क्योंकि इस पद्वी नो जीविया ता जा सकता है इस अनन्दता लिया जा सकता है पर पूरा पूरा समझाया नहीं जा सकता सो गुरु सैब इस तोकराई फरमा देहन के है नानक इस अवस्ता दा कतन करना बहुत ही योग है पाव ए अवस्ता ब्यान नहीं कीती जा सकती अनुपव ही कीती जा सकती है इसनों सिर्फ मानिया जा सकता है इसनों सिर्फ जीव्या जा सकता है ता गुरू प्यारो एसी सेंतिमी पौड़ी अंदर साचकान दी विचार ये पांच खंडा दी विचार गुरु सहब दे किरपा नाल समझी है मैं जान दा हां कि ए विचार उननी उच्ची नहीं जा उननी डूंगी नहीं जिननी होनी चाहिए दी सी पर जिनना को ग्यान किरपा सत्गुरु पासों मिली है उनना को ही कह सके हां गुरु साहब अगे तो होर ज़ादा सुमत भक्षन, होर ज़ादा अपनी बाणी नाल जोडन, ता जो बाणी नो होर सरल तरीके नाल समझ के अगे समझाया जा सके, इसनो जीविया जा सके, इस दे एक एक बोल नो जन्दगी दा अंग बनाया जा सके, ता गुरु प्यारो इस शिरी गुरु नानक पाशा जीदा, शिरी गुरु ग्रांस जीदा, इस विचार लेए, पानी लेए, सिख्यावा लेए, किर्पा लेए, वार वार तनवाद करदा हाँ, अते इस विचार नो सुना लिए आप समदा भी बहुत बहुत तनवाद, वाही गुरुजी का खालसा, वाही गुरुचे की फाते हैं